आप शबी लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स तो आईए आज की रेस्पी श्टाट करपें पेडा बनाने के लिए हमें क्या क्या जरूरत पड़ेगी शामगरी उसे आपको दिखाए तो यहां पर मैंने ले लिया है आधा कटोरी के लख़क बेशन और एक कटोरी भरकर आता लिया है जिससे हम गेहों का रोटी बनाते हैं वही वाला आता लिये हैं और यहां पर हम ले से आधा कटोरी बेशन रहेगा तो आप जितना बनाना चाहिएगा उतना ले लिजिएगा तो यहां पर हमने गैस को आन कर दिया और कराई रख दिया है गर्म होने के लिए तो सबसे पहले यहां पर जो है हम आते को और बेशन को भून लेंगे तो बिल्कुल हम अभी घी न लौज टाले इसे हम सबसे पहले हम आता को डाले हैं आता को डालकर इसे हमें लोग फ्लेम के हमें इसे हल्का सब कलर आने तक इसे घृऻन लेना है तो बिल्कुल इसका कलर भी चेंज नहीं करना है और आते को हमें बुड़ा सा फून के रेडी कर लेना है क्योंकि आता कच्चा ना लगे इसलिए अब इसी के साथ हम बेशन भी डाल देंगे और बेशन को डाल के इसे फिर फून लेते हैं तो यहाँ पर चलाते हुए हमें लगातार फूनना है क्योंकि अगर हम छोड़ देंगे तो यह जल जाएगा और फिर इसका तेश्ट अच्छा नहीं आएगा इसलिए हमें चलाते हुए इससे बूनना है तो यहाँ पर देखे इसका कलर थोड़ा सा पांच मिनट तक पहले हम भून लिए अब यहाँ पर जो है हम इसमें एक चमच छोटा उला कल्चह लाता है चमच से थोड़ा सा बढ़ा है उससे पहले हम एक को ढाल देंगे एक शाथ हमें घी नहीं दालना है थोड़ा थोड़ा करके हम खी को डालते जाएंगे तो यहाँ पर जो है हमने घी को डाल दिया है और फिर इसे चलाते हुए फिर से भूनेंगे और देखिए यहां पर थोड़ा सा दो चमच के लगवद यहां पर हम घी डाल दिये हैं जो छोटा बड़ा वाला इस पूल से थोड़ा सा बड़ा जो चमच आता है उसे हम ले लिये हैं और जो है इसे भूनते हुए हम अच्छे से बिल्कुल हमें भूनते हुए थोड़ा घी डालते हुए और भूनते हुए इसे हमें तयार करना है तो यहां पर आप देख सकती है कि इसे जो है भून कर हम भूनते हुए हम रेडि कर लिये हैं इसे बिल्कुल धीरे इसे थोड़ा सा समय जरूर लगेगा नेकिन यह बॉंगोर की बढ़ या भूनकर तयार होगा और जब यह भून जाएगा न तो इसमें से बहुत ही अच्छी खुस्पू आने लगेगी तो आप समझ लिजेगा यह बिल्कुल रेडि हैं जासों तो यहाँ पर हम जैस को कर लिए हैं दूसरा पैंग चढ़ा दिये है और इसमें जो मैंने चीनी लिया थए चीनी को डालकर आथा को ठोड़ी में लगवक पानी डाल दिये हैं और इे अब हम पका लेते हैं चीनी का अच्छे से बिल्कुल हमें इसे कोई भी मुक्तब इसका चासरी नहीं बनाना है एक तार या दो तार का आपको दिखाएंगे कैसा तयार करना है तो आप लोग वीडियो के साथ बने रहेगा फ्रेंज इसी के साथ यार दिला दे अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को पेश कर दिजिएगा तो यहाँ पर प्रेंज देखिए यह बिल्कुल बनिया साथ हो गया इससे जो केड़ा हम बनाएंगे उससे इसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा हमें कोई भी फूड कलर डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी और कलर बिल्कुल अच्छा आएगा यहाँ पर मैंने फिर से एक कटोरी पानी डाल दिया और थोड़ा सा हरी इलाइची का पाउडर डाल दिया इससे पेस्ट बहुत ही अच्छा आजाता है तो यह आप लोगों को अगर फ्लेवर पसंदो तो छोटी इलाइची डालिएगा नहीं तो इसकी भी कर सकती है और अब यहाँ पर जो मैंने आपे और बेसन को भोन कर रखा है उसे फिर से गयस पर चढ़ा देंगे और इसे हम थोड़ा-THोड़ा करके डालते हैं तो यह देखें यहाँ पर मैंने पहले थोड़ा सा डाला फिर इसे अच्छे से बिल्कुत आपे के साथ मीक्स करेंगे इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा डालना है जो चीनी के चासनी बनाए है और फिर उसे हमें चला लेना है तो अच्छे से बेलकोल अच्छे से बेलं को यहाँ पर रहे सब्सक्राइब लिए है तो consistent बहुत गरम है तो जब यह हलका गर्म हो जाए तभी इसे हमें अपने हाथों से मशलते हुए इसे बिल्कुल तैयार करना है क्योंकि यह जो है अगर ज्यादा देर तक आप छोड़ देंगे न कि यह बिल्कुल की रच्छा नहीं बनेगा तो इसलिए इसे हलका जब गरम हो प्रेडिन हो गया है बनाने के लिए तो इसे हम पेडा का शेव आप चैसा भी चाहे बना सकती है जिस सेफ में चाहिए आपको पसंदों उस सेफ में आप इसे बे सकती है तो देखें यहां में हमें गोल-गोल हथेलियों पर घुमाते हुए इसे ऐसे रखते हुए थोड़ा पर अप काल religiouslyगए तो इसे इसे बित्कत हो रहा हुए तो इसे घुमाते हुए हमें जो पना लेना है यहां पर यह तो पर ब्याल बहुत ही असानए यहां में ए फ ile गिन सस्थ पता रहे है खाने में दूर में किसी ने यकीद नहीं किया आटे और बेसन से बनाया यह घर तो आप लोगों को friends मेरी ये recipe कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो friends तो आप एक like जरूर दिजेगा और अपना प्यारा प्यारा comment करके हमें जरूर बताईएगा कि आप लोगों को मेरी ये recipe कैसी लगी तो देख सकती है friends यहाँ पे आपको तोड़ कर दिखाते हैं पिल्कुल पर्याँ चाहिए बहुत ही नों में बूल जाने वाला ये पेड़ा बनकर तयार हुआ था और बहुत ही tasty ये देखे आपको एक तोड़ कर भी दिखा रहे हैं बह अच्छा बनाता friends तो आज की वीडियो यहीं तक friends कल फिर मिलेंगे कुछ नई वीडियो के साथ तो तक तक के लिए आप लोग अपना धियान देजेगा अगर मेरी recipe अच्छी लगी तो आपको जाने पिल्चाहिए बहुत है अच्छाहिए बहुत है